सनी देवल का डाइकिलो का हाथ आगे निकल गया है गदर टू का क्रेज पूरे इंडिया में फैल चुका है जैसे एक टाइम पे कोविड फैला था आम तोर पर बहुत सी फिल्में पहले वीक में जितनी कमाई नहीं कर पाती है गदर टू ने सेकेंड वीक में कही गुना ज्यादा कमाई कर ली है इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है फठान जिसने हिंदी में जितना कलेक्शन किया था गदर ने सिरफ वीकेंड में ही वो कलेक्शन कर लिया है भी अपने टकर वाली फिलम ओएमजी टू से रोज तीन गुना ज्यादा कमाई कर पा रही है सनिवार को 32 करोड का कलेक्शन कर पी के बजरंगी बायजान और टाइगर अभी जिंदा है जैसी फिल्मों के रिकोर्ड तोड डाले है यहीं सन्डे का कलेक्शन 34 करोड पार कर गदर टू बावबली के हाइस्ट सन्डे का रिकोर्ड तोड डाला है अब गदर टू जो रिकोर्ड बना रही है जो की आने वाले टाइम में बड़े बड़े सूपर इस्टारों को इन रिकोर्ड को तोड़ने के लिए पसीने चुटने वाले हैं लेकिन दोस्तो फिलाल आप से डिटेल में 11 दिन तक इंडियन बॉक्स आफिस और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन से गदर टू ने कितने कमाई की है इन बातों की चर्चा करने वाले हैं दोस्तो आपको सनी पाजी की कौन सी फिलम अच्छी लगती है कमेंट कर जरूर बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तो बात करें गदर टू की तो पहले ही दिन से इस फिलम को ओडियन्स ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है जैसे आप सभी को पता होगा प्रेंस इस फिलम का बहुत सालों से इंतजार कर रहे थे फिलम रिलिज होने से पहले ही चार लाग से ज़्यादा लोगों ने एडवांस बुकिंग की थी जो कि अभी तक इतनी बड़ी बॉलिवुड में एडवांस बुकिंग नहीं थी के केरियर में 60 फिलमों में काम किया लेकिन सबी फिलमों की कमाई को जोड़ दिया जाए तो भी वे फिलम गदर टू के अकेले की कमाई के बराबर नहीं है 11 अगस्त को रिलिज हुई फिलम गदर टू ने पहले अपते में सांदार 285 करोड रुपे कमाई करते हुए सांदार आगाज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर किया फिलम का दूसरे अपते का परदसन भी दमाकेदार रहा है फिलम ने दूसरे सुकरवार को 21.50 करोड रुपे दूसरे सनिवार को 31.20 करोड रुपे और दूसरे संडे को 49 करोड रुपे की कमाई की है वहीं सुमबार को फिलम का कलेक्शन 14 करोड रहा इस तरह गदर टूने 11 दिन तक 390 करोड रुपे कमा चुकी है गदर टू का इस तरह ओवर ओल लगबग 120 परतिशत हिंदी औक्योपेसी रही है